हेलो एवरीवन, आप सब अच्छे से होंगे। आज पोहे की recipe शेयर करेंगे। सुबह की नाश्ते की बात हो या शाम की चाय की, Poha हर टाइम खाया जाता है और बहुत अच्छा लगता है। तो आज हमने इसको बनाया है सब्जियों के साथ। तो चलिए देख लेते हैं इसको हम कैसे बना रहे हैं। जो सब्जियां हमारे पास थी वो हमने इस्तेमाल की हैं और आपके पास जो अवेलेबल हो वो आप डालिए। तो शुरू करते हैं इसको। सबसे पहले हमने यहाँ पे दो कप Poha लिया है। पोहे को हम वॉश करेंगे। तो यहाँ पे हमने स्ट्रेनर में डाल लिया है पोहे को और दो बार इसको पानी से अच्छे से धो लिया है और स्ट्रेनर में ही रख देंगे तो इसका पानी निकल जाएगा और ये थोड़ा सा फूल जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा और जो इसमें थोड़ी सी गंदगी होती है वो भी साफ़ हो जाएगी। तो इसको इस तरह से हमने धो के और रख दिया है पाँच से सात मिनट के लिए। अब इसको पकाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमने पैन गैस पे चढ़ा दिया है और दो चम्मच तेल डाल दिया है। तेल हीट हो गया है तो उसमें हमने मूंगफली डाली है। ये कच्ची मूंगफली है, आधी कटोरी है। इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे जब तक कि अच्छी तरह से कुक नहीं हो जाती हैं। तो इनको फ्राई करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये अब अच्छी तरह से कुक हो गई हैं। कच्चापन ख़त्म हो गया इनका। अब इसमें हम तड़का डालते हैं। तो राई हमने डाली है यहाँ पे हाफ़ टी स्पून और इसके बाद हाफ़ टी स्पून इसमें हम ज़ीरा डाल देते हैं। इसके बाद हम प्याज डाल देंगे जो हमने एक मीडियम साइज़ की काट के रखी हुई थी, ये डाल देंगे। इनको भी फ्राई कर लेंगे सबको अच्छी तरह से। प्याज को हमें लाल नहीं करना है, बस एक मिनट तक फ्राई करना है। इसके बाद दूसरी VEGETABLES इसमें डालते हैं। तो ये शिमला मिर्च है जो हमने काट के रख ली थी, इनको भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटरों को ऐड करने के बाद इनको भी थोड़ी देर हम भूनेंगे मीडियम फ्लेम पे। इनमें जो पानी है वो थोड़ा सा खुश्क हो जाएगा। तो इनको भी हमने कुक कर लिया है एक से दो मिनट। अब इसमें हम नमक ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ हमने हाफ़ टी स्पून नमक ऐड किया है, आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। अब इसमें हम वन फोर्थ टी स्पून मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। ये बहुत तेज़ है तो कम ही डालेंगे। आप चाहें तो इसमें गाजर और मटर ऐड कर सकते हैं। हमने यहाँ पे कॉर्न ऐड किए हैं तो ये बॉयल्ड हैं और इनको हम इसमें ऐड कर देते हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले और ऐड कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे ज़ीरा पाउडर डाला है, ये भुने हुए ज़ीरे का पाउडर है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आ जाएगी, टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। इसके बाद इसमें हम बहुत थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून से भी कम। तो बहुत थोड़ी सी हमने हल्दी यहाँ पे ऐड की है।
और सारी सब्जियों के साथ मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक और पका लेंगे। इसके बाद इसमें हम Poha ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पे Poha ऐड कर दिया है इसमें। ये भीगा हुआ है तो बहुत सॉफ्ट भी है और बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा मसाले में। और सारी सब्ज़ियाँ अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर देते हैं। गैस की फ्लेम हम स्लो रखेंगे। ये देखिए कितना खिला खिला और अच्छा Poha बना है, बहुत ही टेस्टी। हमारा VEGETABLE poha तैयार हो गया बनके और बहुत Healthy है बच्चों के लिए भी और सभी के लिए। तो आप इसको इस तरह से बनाइए। वीडियो पसंद आई हो तो Like करिए और शेयर करिए। चैनल पर नए आए हैं तो Subscribe करके जाइए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।